नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, DElEd अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। जो भी स्टूडेंट इस बार DElEd सेकेंड ईयर का एग्जाम दिए हैं और उनका रिजल्ट क्लियर हो रहा है या फिर स्पेशल परीक्षा में आपका रिजल्ट क्लियर हो गया है, तो लगे हाथों सातवें चरण की बहाली में शामिल होने का सुनहरा अवसर आप सभी को मिल रहा है। आप सभी यहां पर देख सकते हैं कि मार्च में शुरू होगी सवा लाख से ज़्यादा शिक्षकों की बहाली और इसकी तैयारी चल रही है। ये शिक्षा मंत्री का बहुत ही बड़ा बयान है जो सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया मार्च अप्रैल अप्रैल से जो है शुरू होने जा रही है। तो क्या कुछ अपडेट निकल कर आ रही है, वीडियो में बने रहिए, हम आप सभी को पूरी जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं टीचर्स एकेडमी ग्रुप द्वारा ये जो है मुहिम छेड़ा गया है। आप सभी देख सकते हैं कि 23 जनवरी 2022 को रविवार को जो है महा ट्विटर अभियान चलेगा, जिसमें डिक्लेयर DElEd रिजल्ट को लेकर के जो है आप सभी को तैयार रहना है, सजग रहना है और एकजुटता का परिचय देना है। ट्विटर पर आप सभी को लगातार रिट्वीट करना है और ईमेल के माध्यम से लगातार शिक्षा विभाग पर दबाव बनाना है कि DElEd का रिजल्ट जो है 15 फरवरी से पहले जारी हो। इसलिए हमारे जितने भी साथी हैं ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिहार DElEd के नाम से ग्रुप है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन कर लीजिए। और वहाँ पर आप सभी को समय समय पर अपडेट मिलती रहेगी कि क्या कुछ आप सभी को टैग करना है, कमेंट करना है, कहाँ कहाँ आप सभी को एक्टिव रहना है, वो सारी चीज़ें आप सभी को ग्रुप में समय समय पर जानकारी मिलती रहेगी। तो इससे पीछे वाले वीडियो में भी हम आप सभी को जानकारी दिए थे, जिसमें अपर मुख्य सचिव डॉक्टर संजय कुमार जी के द्वारा भी ये बयान जारी किया गया कि सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया मार्च में शुरू होने जा रही है, जिसमें जो है लाखों शिक्षकों की बहाली होनी है। इसलिए DElEd का रिजल्ट जल्द से जल्द जो है बिहार बोर्ड द्वारा जारी किया जाए, जिससे कि ये छात्र उनसे वंचित न हो सके। इसके बारे में हम आप सभी को जानकारी दिए। लेकिन यहाँ पर आप सभी देखेंगे कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी की ओर से भी जो है बहुत ही बड़ा बयान सामने आ रही है। मार्च में शुरू होगी सवा लाख से ज़्यादा शिक्षकों की बहाली और इसकी तैयारी जो है शुरू हो चुकी है। आप सभी यहाँ पर देखेंगे नियोजन का शेड्यूल व गाइडलाइन को अंतिम रूप देने में विभाग जो है जुट गया है। तो कोरोना महामारी के बीच बिहार के शिक्षित बेरोजगार के लिए यह एक अच्छी खबर है। सरकार मार्च में सवा लाख से ज़्यादा पदों पर शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू करने जा रही है। इसमें प्रारंभिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों के अतिरिक्त प्रधान शिक्षक, प्रधानाध्यापक के पद शामिल हैं। शिक्षा विभाग ने सरकारी विद्यालयों में तमाम रिक्तियों को भरने के लिए तैयारियां तेज कर दी है। फरवरी में छठे चरण की प्रक्रिया समाप्त हो रही है। आप सभी को पता है 25 फरवरी को छठे चरण की प्रक्रिया समाप्त हो रही है, जिसमें नियुक्ति पत्र वितरण करते हुए जो है इस प्रक्रिया को अंतिम रूप मिलने जा रही है। इसी के साथ जो है सातवें चरण की बहाली प्रक्रिया यानी कि नई प्रक्रिया बहाली प्रक्रिया जो है शुरू कर दी जाएगी। शिक्षा विभाग इसको जो है अंतिम रूप देने के लिए गाइडलाइन व शेड्यूल जारी करने जा रहा है। इसके बाद आप सभी देखेंगे कि बिहार में जो है आयोग द्वारा जो है पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों पर प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है, जिसमें जो है तिरपन सौ चौंतीस जो है प्रधानाध्यापक और प्राथमिक विद्यालय में चालीस हज़ार पाँच सौ अठारह प्रधान शिक्षकों की बहाली को अधियाचना को अंतिम रूप दे दिया गया है। और इसको लेकर के जो है आप सभी देखेंगे शिक्षा विभाग और आयोग के बीच जो है मीटिंग हो चुकी है। तो ये चीज़ें जो है बहुत पहले ही क्लियर हो चुकी है कि बिहार शिक्षा विभाग द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग को अधिसूचना भेजी जाएगी। इसके बाद ही आयोग द्वारा जो है संबंधित पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जाएगा। उसके बाद जो है प्रधानाध्यापक यानी कि पैंतालीस हज़ार आठ सौ बावन पदों पर भर्ती के लिए जो है नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की जाएगी। इसके साथ साथ ही जो है बिहार शिक्षा मंत्री जो है विजय कुमार चौधरी की ओर से ये बयान सामने आया है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस पदों पर माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति होनी है, जिसको लेकर के जो है एसटीटी परीक्षा जो है हो चुकी है और इसकी बहाली प्रक्रिया अभी तक जो है शुरू नहीं हुई है। तो ये जो है नियुक्ति प्रक्रिया जल्द ही जो है इसको पूरी की जाएगी। तो यहाँ पर जो है सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस पदों पर जो शिक्षकों की नियुक्ति होगी आप सभी देखेंगे इसमें पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर माध्यमिक शिक्षक और बारह हज़ार एक सौ सत्तर उच्च माध्यमिक शिक्षक शामिल हैं। माध्यमिक शिक्षक माध्यमिक विद्यालयों में हिंदी विषय के अलग अलग पद, उसके बाद गणित, विज्ञान अलग अलग विषय के जो है अलग अलग पद यहाँ पर निर्धारित है। तो टोटल मिलाकर के जो है इसमें सैंतीस हज़ार चार सौ चालीस शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। इसके अलावे आप सभी देखेंगे कि माध्यमिक स्कूल में तेरह सौ उनहत्तर लाइब्रेरियन की बहाली होगी और ग्यारह सौ बहत्तर लिपिक पदों पर जो है बहाली होनी है। तो ये जो है अन्य नियुक्तियां हैं जिसको यहाँ पर जो है 2022 में पूरा किया जाना है। और इसके बारे में भी हम आप सभी को पिछले दिन जानकारी दिए थे कि मिडिल स्कूलों में शारीरिक व स्वास्थ्य अनुदेशक की बहाली होनी है, जिसमें तिरासी सौ छियासी पदों को यहाँ पर जो है अनुमति मिल चुकी है। इतने पदों पर बहाली की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी। और 24 जनवरी 2022 तक जो है जितने भी ज़िले में माध्यमिक स्कूल या फिर मध्य मध्य विद्यालय है, उनमें कौन-कौन से स्कूल में शिक्षक की कमी है या फिर कहे तो शारीरिक एवं स्वास्थ्य अनुदेशक की कमी है, उनकी सूची मांगी है, जिसके बारे में हम आपसे को पीछे वाले वीडियो में जानकारी दिए थे। और 24 तक जो है इसकी सूची उपलब्ध करवाने के बाद इसकी प्रक्रिया जो है जल्द ही अब शुरू हो जाएगी। तो आगे जो भी अपडेट आती है हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे, लेकिन आप सभी जो है DElEd रिजल्ट को लेकर के जो है आप सभी सजग रहिए। तो जितने भी हमारे साथी हैं हमारे ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कीजिए और एकजुटता का परिचय देते हुए अपनी आवाज़ को बुलंद कीजिए। और आप सभी को हैशटैग में प्रयोग करना है डिक्लेयर DElEd रिजल्ट। आप सभी देख लीजिए डिक्लेयर DElEd रिजल्ट हैशटैग का प्रयोग करते हुए, जैसे कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, डॉक्टर संजय कुमार सर, इसके अलावे विजय कुमार चौधरी जी को यहाँ पर टैग करते हुए आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा रिट्वीट करना है। वो हम आप सभी को कल भी जो है वीडियो बनाकर दे देंगे, जिसमें हम आप सभी को कैसे रिट्वीट करना है इसके बारे में भी जानकारी दे देंगे। तो ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, हम कोशिश करेंगे उस पर अलग से वीडियो ला दें। धन्यवाद आप सभी का।